भूत है के नहीं ये अलग बात है लेकिन उसके कहानिया जरूरा अपने आसपास के लोगों से सुनी होगी ऐसी ही कुछ haunted stories दिल्ली के सटे गुरुगराम की भी है यहां रहने वाले लोगों ने इन जगों पर भूत या फिर उसके साई के होने की बात कबूल की है नमबर एक M.G. रोड रात में M.G. रोड के कुछ सुन्सान हिस्तो पर लोगों ने सफेज साडी में महिला को देखने की बात कही है जादे तक केब ड्राइवर्स जिनका रात में यहां आना जाना होता है उनका कहना है कि उन्होंने एक औरत को यहां देखा है जो अपनी जीव और हाथ बढ़ा कर उने रोखने के लिए कहती है इस्थानिय लोगों का मानना है कि वहाँ कुछ साल पहले एक औरत की मोत हो गई थी उसी की आत्मा यहां पठकती रहती है नमबर दो साइबर सिटी, गुरुगराम के इस पोस इलाके में एक स्कूल है इसके बारे में कहा जादा है कि यह बच्चों के कबरिस्तान पर बना है इसलिए रात में यहां बच्चों के रोने की आवाजे सुनाई देती है इसी वज़े से इस स्कूल में कोई भी गाड रात में पहरा देने के लिए नहीं रुकता तो लोग जो रुके थे वो रात में ऐसे ही ड्रावनी आवाजों से प्रेसानों कर भाग गए और अपनी सैलरी भी लेने नहीं आए इस गटना के बाद इस स्कूल वालों ने पूजा क प्रेसाथियों ने उसके बारे में जानना चाहा वो उसके घर पर गए लेकिन मंकान मालिक ने बदाया कि इस नामा कोई रहता ही नहीं किसी तरह उन्होंने रोज के गरवालों से संपर्क किया वहाँ ये जानकर वो हैरान हो गई कि उसके मोटो BPO बनने के कहीं साल पहले ही हो गई थी बाद में उफिस वालों को पता चला कि उनका BPO किसी कबरिस्थान पर बना हुआ है फुनी में से एक की आत्मा यहां आई थी यहां के एक अपाटमेंट से लोगों को अजीब तरह की आवाजे सुना ही देती है आसपास के घरों में भी कभी बातरूम में नलसिलने लगता है तो कभी अपने आप लाइट्स ओन हो जाती है इस्थानिय लोगों का कहना है कि एक वैक्ति जिसका किसी ने बातरूम में कतल कर दिया था यह सबुषी की आत्मा करती है इसके वज़े से कई लोग पागल भी हो चुके हैं इस फलाइओवर को भी होंटेड कहा जाता है लोगों का कहना है कि यहां एक महिला दिखाई देती है जो लोगों को रास्ता पूछने के बहाने रोकती है जो रूख जाता है वो खुद अपना रास्ता भूल जाता है और बीमार पढ़ जाता है ऐसा तकरीबन रात के एक से चार बजी के बीच होता है यहां के फलेट में एक महिला अपने परिवार के साथ नई नई सिफ्ट होई थी उन्हें रात को किसी के बैर बजा कर जाने और लाइट्स के अपने आप ओन ओफ होने जैसी दिक्कते होने लगी एक दिन अचानक रात को उनके बैटे की टोई कार उनी के इदगित घूमने लगी ये नजारा देखकर वो इतने डर गई की अगले ही दिन उस घर को खाली कर दिया उसके बाद से ही वो घर खाली पड़ा है नमबर साथ सेक्टर 15 यहां रात में लोगों को एक होन्टेड कार दिखाई देती है ये कार दूसरी गाडियों को बहुत ही तेजी से और टेक करती है लेकिन जब लोग उसका पिछा करते हैं तो वो कार कहीं कायब हो जाती है या फिर लोगों का एक्सिडेट हो जाता है दोस्तों अगर आपके पास कोई होन्टेड इस्टोरी है तो हमें कमेंट करके हमसे शेयर करें और हमारी एमेल आइडी पर आप उस इस्टोरी को शेयर कर सकते हैं